दोस्तों, तुम्हारे भाई के पास एक कविता ही है जिसके बोल लिखे हैं हृदय बचकान तिवारी जी ने। तो कविता की पहली पंक्ति हम पढ़ना शुरू करते हैं। वीर तुम अड़े रहो, रजाई में पड़े रहो, माँ की लताड़ हो या बाप की दहाड़ हो, तुम निडर डटो ही रजाई से हटो नहीं, तो धूप की ना आस कर रजाई में निवास कर, मुंह सिर्फ दिखे तभी चाय कॉफी मिले जभी, वीर तुम अड़े रहो रजाई में पड़े रहो।
अरे लूट लिया जा भाई आपने, लूट लिया।
खैर गाइज, आते हैं अपने गेम पर। तो भाई सब स्वागत है आप सभी के एक और बज में एक विदाउट सबसे खतरनाक वाले गेम प्ले में। गेम हम काफी देर पहले स्टार्ट कर दिए थे और हमारे दस किल होते होते रह गए हैं। बता रहे भाई साहब लौंडों को ढूंढ रहे हैं, बस हमारे दस किल होने में थोड़े से किल चाहिए, ज़्यादा नहीं चाहिए भाई। अब हमारे टीममेट ने बताया कि यार पीछे लौंडों का फुटस्टेप आया इनको, हमको फायरिंग का भी साउंड आ गया। इंटेलिजेंसी देख रहे हो तुम्हारे भाई की। और हाँ यार, ये हमारे यूपीएस के साउंड को इग्नोर करिएगा। कल कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं भाई तुम्हारे पीछे टाइमर बॉम्ब लगा है। अरे स्क्वाड आ गई है, भागो रे। माँ की आ गई, कहाँ पलटी जा रही है भाई, निकलो यार, चलो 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 भागो भागो भागो। देखो देखो दो लोग उतर गए, इनको लग रहा है यही हमारी स्क्वाड के सबसे जीनियस लोग हैं, उतर गए। ले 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 जाओ, घर में रखाओ, जाओ, किसी को बताना नहीं तुम्हें मिला है। अब देखो गाइज माहौल है ठंडा, मारेंगे इनको बहुत गंदा, आने दो कोई को। अरे तू कहाँ से आ रहा है साले, उधर मैं तेरे को ताड़ रहा हूँ। और आ रहा, और आ रहा, फुट स्टेप आ रहा मेरे को, रुक। ये आ रही आ रही आ रही, लौंडिया ये लौंडा है, पहले मारता हूँ, पूरा मारता हूँ। प्रो लग रहा था भाई। ए तीन नंबर बच जाएगी क्या? अरे बताओ यार तुम यार, इतना बड़ा हेल्पिंग पर्सन तुम्हारे पास खड़ा है, आप एक बार मुंह ना खोल सकी ना खो के लजा गई थी लगता है। फिलहाल देखो यार सामने एक स्क्वाड लग रही है और यहाँ छतरी पर हमको एक ठो लौंडा लग रहा था। स्कोप तो सेट है ना, बस कोई एक ठो लौंडा ऊपर से आ जाए। अब देखो हमारे टीममेट ने अभी अभी बताया कि यार यहाँ वाले सभी लौंडे मर गए, अब जो भी हैं वो सब पहाड़ी पे हैं, दिख क्या नहीं रहे फिर हैं तो। एक मिनट, इधर से कोई आ रहा, गाड़ी गई, ये भाई साहब आ रहे हैं, कहाँ उछलते कूदते, गाड़ी वाला तो निकल गया। चलो चलो तुम्हारा ही काम सही तैयार, लो पूरा लो। अरे अरे एक और भागते हुए जा रहा था, कवर कवर में कवर कवर, बच गया बच गया। अब देखो इनके हम चरसा उधेड़ते हैं भाई अभी। अब देखो यार अभी तक जो चल रहा था वो सब तो ठीक था, लेकिन यार एक ठो लौंडा साला हमारे स्क्वाड हाउस में आ गया। बताओ हमारे टीममेट को खा गया वो तो ठीक है, लेकिन हमको भी खाने की कोशिश कर रहा। इस बात का जैसे हमें पता चला भाई तुम्हारे भाई ने कर लिया गोला कुक। और देखो सामने दो तीन लौंडे नॉक। अरे यार ग्लिच हो जाता है ये साला, ज़्यादातर ग्लिच मेरे साथ ही क्यों होता है भाई? किल नहीं दिख रहा है भाई, किल फील्ड में उसका नाम ही नहीं दिख रहा कि नॉक हुआ मेरे नेट से। अब देखो यार बात एक्चुअली लौंडे को मारने की नहीं है, बात असल में यह है कि यार तीन टीममेट हमें घूर रहे हैं। अब यार देखो आपको तो पता ही है तुम्हारा भाई डरने वालों में से तो है नहीं, तो तुम्हारा भाई भाई साहब यहाँ से गाड़ी लेके फरार होने की कोशिश करता है। भाई साहब जो डर गया वो मर गया। ऐसे ही रहस्यमयी भरी जानकारी के लिए मेरे साथ बने रहे। अब यार देखो मैं यहाँ पर आ जाता हूँ गाड़ी लेके। मुझे पहले लग रहा था कि यार पीछे कोई लौंडा नहीं होगा, मैं सबसे जीनियस होनहार लौंडा भाई सबसे पहले यहाँ आ गया, ऊपर पहाड़ी वाले लौंडों को मार दूंगा। लेकिन यार कुछ क्षणों बाद ऐसी फायरिंग होती है कि मुझे साला अपनी लोकेशन ही बदलनी पड़ गई। एक तो मेरे राइट हैंड पे, ऊपर से घर के पीछे, घर वाले तो भला कहो मेरे को देखे नहीं, नहीं तो सालों को ऐसी मार मारता घर में जाके मलहम पट्टी करनी पड़ती। फिलहाल देखो यहाँ पर कोई एक लौंडा डब्ल्यू चला रहा था, उसी की आस में आए हैं, लेकिन अब वो साला हमको मिल नहीं रहा है। सामने वाले लौंडे हमको दिख रहे हैं लेकिन मार नहीं सकते, क्योंकि हमको जाना है अभी जोन, और इनको सालों का अगर हमारी लोकेशन पता चल गई तो ये तो ना साले खुद जाएंगे ना हमें भी जाने देंगे। अब देखो अरे एडलबूम वाला लौंडा हमको मिला नहीं, हमको लगा इन्होंने सालों ने लगता है मार दिया। अब मार दिया चलो ठीक है मान लिए, लेकिन पेटी कहाँ है बे? पेटी ढूंढ रहे, पेटी भी नहीं मिल रही। साला इतना ढेर सारा दिमाग लगाने के बाद भी फुट्टी कौड़ी हाथ में ना आया भाई, एक तो बोट का भी किल ना आया। बताओ, ऊपर हमको लौंडा दिख रहा है लेकिन मारेंगे नहीं, क्योंकि मेरा मन नहीं कर रहा दूसरा मैच खेलने का। तो दोस्तों अब समय आ गया है अपना हुनर दिखाने का। भाई साहब लौंडों के नाक के नीचे देखो कैसे गाड़ी लेके जाता हूँ। बड़े बड़े आशिकों की डूब जाती है नैया जब कोई लड़की बोलती है thank you भैया। बस अब ऐसा ही कुछ करने वाला है तुम्हारा भाई। तुम्हारा भाई ये तो साले मार मार के दूसरों को प्रो बन गए। अब देखो मैं इनको कैसे मारता हूँ। इनको अभी आना होगा जोन में। मैं भाई साहब यहाँ पे करूँगा कैंप। फायरिंग कर रहे साले, रुको हमको एक जगह पोजीशन लेने दो, ये बढ़िया लग रहा। हाँ चारों तरफ से मार सकता हूँ मैं। देखो चारों तरफ से मारने के भी फायदे अलग होते हैं भाई साहब। आपको बे, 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 चारों तरफ से मरने के भी अलग फायदे होते हैं, अपने नहीं एनिमी के। खैर अब हमने दूसरा मैच लगाया है, इस बार हम साधारण में खेलेंगे। नीचे की स्क्वाड आ रही है, लेकिन गाइस हम डर के भागने वालों में से नहीं है। बात को समझो यार, साथ में लड़की खेल रही है। दोस्तों लैंड कर चुके हैं तो भाई साहब चलिए धंधा शुरू करते हैं।
यार एम फोर आप हमें दे दो, आप क्या करो।
नॉक।
देखो दीदी, मेरा भरोसा और जेल बहकाया।
सही जाई ना जुदाई सजना, तेरे बिन दिल नहीं लगना। तेरी प्यारी प्यारी दो अखियां मुझे फिनिश कराई दिया।
अरे बंद हो जाओ।
मार दी क्या वजह है तेरे सारे ये ले ज़ीरो।
ऑल डेड।
भाई ऑलरेडी मार भाई मौत हो गई किसी की।
देखा भाई एक झटके में ऑल डेड। बोला था ना, बोला था कि एक बार बोट लॉबी लगवा दो किसी भी तरह तुम, बाकी मैं देख लूंगा।
नहीं।
फिलहाल मानने वाली ये बोट लॉबी नहीं है। हाँ अब गाइस देखो अच्छा खासा क्लच करने के बाद दो बोट दो बंदों को मारा है।
अरे।
और अब देखो तुम्हारा भाई द अनमार खाने वाला लौंडा रस करने जा रहा है अच्छी श्रद्धा और निष्ठा के साथ, आस्था भी है साथ में। अब भाई हम पहुंचे की पहुंचे रहे थे तभी हमको ओपन में एक लौंडा दिखता है। तुम्हारा भाई उसको पहले खर्चा करने की कोशिश करता है, फुटकर में बांटेंगे, लेकिन साला गया कहाँ, अभी तो हमको दिखा था यहीं पे कहीं पे। देखो अब काफी देर होल्ड करने के बाद एक लौंडा ने दम तोड़ा। अभी तक सब लोग देख रहे थे कौन ज्यादा होल्ड कर पाता है, लेकिन तुम्हारे भाई ने इसमें महारथी हासिल की। आप देखो हम यहाँ रस कर देते, लेकिन इसके अंदर एक तो घुसा हुआ लौंडा काफी सीरियस होकर खेल रहा था। हम इसको बोल रहे हैं आज भैया प्यार से बोल रहे नहीं मारेंगे, लेकिन कह रहा नहीं, इसी तरह मेरी मम्मी भी बुला के मारती थी, फिर भाई घुस के मारना पड़ा और क्या। ई स्पोर्ट प्लेयर की जिंदगी की बस इतनी सी कहानी है। थोड़ा सा तो बचपन में ही प्रो था, बाकी बोटों की मेहरबानी है। सामने एक ठो लौंडा देखो बग्गी से ही कबड्डी खेल रहा भाई।
माँ कसम बहुत मारा उसको। अब देखो भाई डर गया होगा, डरा सहमा अंदर घुसा होगा, देखना अभी डरा डरा निकलेगा, वो निकला। अरे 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 तू भी नॉक हो गया। इधर आओ, हमको रिवाइव करो बे। उससे नहीं होगा कुछ, उसको पहले नहीं रिवाइव करना, मेरे रिवाइव कर, पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं अकेले संभाल लेता हूँ ना। कितनी भी गर्लफ्रेंड हो तुम्हारी, सबका नंबर तो सबको झेल लूंगा भाई। कहने कहने को नहीं हूँ मैं दिलदार आदमी, मैं रियल में भी दिलदार आदमी हूँ। फिलहाल देखो यार हम पर रस हो गया है, पहले स्मोक करते हैं। अरे ठंड बहुत बढ़ गई है ना दोस्तों, मार दो भाई, मार दो मार दो, कोई हमें उम्मीद नहीं है किसी से अब। आप देखो यार हम रिकॉल होके कहीं और दूसरे ग्रह से लूट पाट लेके जा रहे हैं, फिर से कहीं रस करने, कोई मामूली जगह नहीं जा रहे रस करने, एक जगह फ्लेयर चली है वही ताव में जा रहे रस करने। इधर गाड़ी लगे भाई, गाड़ी पे चल, साले फ्यूल खत्म हो गया। आ गए भाई साहब, एक फ्लेयर तो ऑलरेडी आ चुके हैं, दूसरी भी आई है जस्ट अभी अभी दो फ्लेयर आई। अरे ठुकी, अबे ठुकी, अबे बैठो बे, अबे छोड़ साला मरेगा ये भाई। यार बताओ गाड़ी ठुकी थी यार, हम रोके नहीं थे, इनको लगा हम रस कर दिए रोक के। अबे घुस घुस घुस, अंदर घुस अंदर घुस, चल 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 ऊपर चल। अब देखो यार लौंडा जो है वो साला सामने वाली ट्रिपल स्टोरी बिल्डिंग में है, वहां से पता नहीं क्या करने की कोशिश कर रहा हो, कुछ नहीं रहा भाई से। अब देखो मारने वाली बात है तो घुस के तो मार तो दूंगा, ये तो जाहिर सी बात है मार दूंगा, लेकिन यार फ्लेयर नहीं लूट पाऊंगा क्योंकि मैं आज तक अपनी फ्लेयर ही बहुत कम चांस में लूट पाया हूँ। अब देखो लौंडा केवल बमबारी का ही उपयोग कर रहा है, गन पता नहीं क्या झक माराने के लिए लिया है। हम कह रहे हैं भाई पहले तू कर ले, तेरा हो जाए तो बताना, हम वेट कर रहे हैं। ये कुछ लुढ़कने की आवाज़ आई, भाग भाग भाग, ये ये साला इसको लोकेशन कैसे पता चल रहा है भाई हमको, मतलब हम हमारी लोकेशन इसको कैसे पता चल रही है। अब देखो यार इस लौंडे के ऊपर हमको पहली बार गुस्सा आ रहा है क्योंकि यार ये लौंडा साला केवल नेड और मौली से ही कोच पेच कर रहा है, नौ घंटा नहीं, पहली बार नॉक किया लौंडे ने। आजा आजा भाई आजा आजा, साला भड़वा इतना मार दिस भाई, हमारे पास बैंडेज तक नहीं बची भाई, बताओ एकदम बेसहुर इंसान है। देखो नेट कहाँ डाला है बताओ, ऐसे थोड़ी चलेगा घर। Now guys I have new idea now, ऐसी मार मारूंगा, इधर से लौंडा भेजो उधर से पेटी लूटो, बस हमको थोड़ा सा पोजीशन लेने दो। इधर कोई कूद रहा, बस अरे भागो भाई, बहुत गंदा मार रहा भाई, भाई के अंदर साफ सुथरा का कोई ध्यान नहीं रखा जा रहा।
भागा।
अगर तुम साफ सफाई से मारते भाई मैं पक्का मार खा लेता, खुशी खुशी आत्महत्या कर लेता मैं।
कोई भाग रहा क्या? कौन है ये? आजा जीरो।
अब देखो तुम्हारा भाई हीलिंग वगैरह करके फिर से तैनात हो गया, वेट कर रहे
भाई वो
जोन आ रहा ना, ये लोग निकलेंगे पक्का, तू वहीं होल्ड कर
हैं साले जोन में तो निकलेंगे ये लोग, और जैसे
भाई बंदे को
या तो तू वहीं नॉक हो।
जोन में निकलेंगे भर देंगे एकदम से। ये हमारी स्ट्रेटजी है, लेकिन लौंडे साले इतने ढीठ है, इतने
तू मेरे पर रश करने आ रहा है।
आ रहा है।
ढीठ है भाई, जीरो के पीछे पड़ गए भाई, उसी को मारने में लगे हैं।
पैदल
लेकिन भाई को भी गाइड कौन कर रहा है तुम्हारा भाई, मेरी गाइडेंस भाई वो भी लौंडों को मार रहा है। अब यार देखो एक दो लौंडे उसने नॉक कर दिया, तुम्हारा भाई समझ गया कि यार अब ये सही मुहूर्त है रस करने का।
आऊं मैं? जल्दी बैठ सर, गाड़ी में बैठ,
लेकिन यार हम इनको मारते नहीं है क्योंकि यार हमारे पास हीलिंग थी नहीं, और यार जोन बहुत बढ़िया काट रहा था। इससे पहले कि ये लौंडे हमको जान से मारते भाई साहब हमने यहाँ निकल गए भाई, जीनियस।
हीलिंग कर अंदर घुस के, बैंडेज लगा।
भागा।
अब देखो वहाँ से किसी तरह बच बचा के यहाँ पहुँचे तो यार हमारे पीछे एक और गाड़ी कहाँ से पता नहीं मिल गई।
अबे रो।
अब देखो कोई और होता तो समझ जाता कि यार लगता है जोन में क्लच व्लच करके आए हैं, थोड़ा डरता उरता, लेकिन ये साले गाड़ी लेके रस कर दिया भाई।
लो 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 लो
बताओ हीलिंग करने का टाइम भी नहीं दे रहे।
तो चार चार है बे।
लेकिन गाइस तो कोई दिक्कत नहीं, हम एक कोना पकड़ेंगे फिर
भाई
लो, ग्रोजा
वहाँ
ज़्यादा
भी है इन पे।
बैठेंगे, इनका इंतज़ार करेंगे, रस करने देंगे।
अबे भड़वो सालो, नेड मौलिक अलावा कुछ और भी कर लो। गन क्या झक मराने के लिए किया, फिर से देखो किया, फिर से किया। अरे ये ये, ये, ये मौलिम कैसे आके मार रहा भाई इनको? अबे ये जल नहीं रहे क्या भाई हमारे क्या? अबे ए, ये गलत बात है यार, ये तो गलत बात है, हम साला भुन जाते इसी में। ये देखो साली नेड मौलिक कर रहे, खुद भी उसी में घुस घुस के हमको ही पेल रहे हैं। चलो खैर अच्छा हुआ कि भाई तुम बच गए, कॉन्ग्रेचुलेसन, भगवान तुम्हें चरेर मेहरारू दे। खैर गाइस यार वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताना। अरे यार आज की ज्ञान की बात करते हैं। शादी उसी से करना चाहिए जिससे करतूत मिलती हो, कुंडली नहीं। नहीं तो बता रहा हूँ भाई आपको भी दबाव में रहना पड़ेगा किसी न किसी के।
No. If you wanna turn it on, go get a light bulb, después hablamos.